आत्म निर्भरता की ओर भारत का बढ़ा एक और कदम एनर्जी की क्षेत्र में आत्म निर्भरता की ओर बढ़ा एक अदम ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा देने के लिए बनाए महत्व कांक्षी योजना प्रधान मौंत्री नरेंद्र मुदी का सपना है भारत आत्म निर्भर बने इसके लिए सरकार लगातार प्रयास भी कर रही है चाहे वो कोई भी ख्षेतर क्यों ना हो हारुक शेतर में भारत सरकार चाहती है कि वो आत्म निर्भर बने और आयात पर निर्भरता को कम किया जा सके निर्यात का प्रिद्शत जादा हो हाला कि किसी वस्तु को आयात करना देश के लिए आहित नहीं होती लेकिन आत्मनर्भरता उसकी अर्थे ववस्था को मस्बूत बनाते थी है हाल फिल हाल में भारत जिन वस्थों का आयात करता है उसमें कच्छा तेल भी शामिल है देश के आयात विल में कच्छे तेल की हिस्सेदारी बहुत साधा है लेकिन जल्द ही अपने आत्म निर्भरता वाले फॉमिले पर कायम रहते हुए ये स्थिती बदल सकती है जिसके चलते भारत दुनिया में एनरजी का बड़ा निर्या तक बन सकता है सरकार ने देश में ग्रीन एनरजी को बढ़ावा देने के लिए एक महत्वकंश योजना बनाई है इस योजना को सफल बनाने के लिए मुकेश अमबानी और गौतम अडानी जैसे उद्योगपती आ गया है ग्लूमबर्ग के एक रिपोर्ट के अनुसार डेलाइन्स इंडिस्ट्रीज की ग्रीन एनरजी योजना से भारत हाइड्रोजन के उतपादन में हब बनकर उभर सकता है इशिया के सबसे बड़े रईस और एलाइन्स के चेर्मैन अमबानी ने ग्रीन एनरजी में करी 75 अरब डॉलर के निवेश की गोशना की है जिसके तहट कमपनी हाइड्रोजन पर जोर दी सकती है ग्रीन हाइड्रोजन पानी और क्लीन एलेक्टरिसिटी से बनती है और इसे भाविश का इंधन कहा जा रहा है लेकिन इस से पहले जान लेते हैं कि आखर क्या है ग्रीन हाइड्रोजन क्या है इसके फाइदे और नुकसम किसे बनती है ग्रीन हाइड्रोजन किसका विकल्प बन सकती है ग्रीन हाइड्रोजन क्या सिर्फ फाइदे ही है ग्रीन हाइड्रोजन की या हो सकता है उससे कोई नुक्सान जब पानी से बिजली गुजरती है तो हाइड्रोजन पैदा होता है इस हाइड्रोजन का इस्तमाल बहुत सारी बस्तों को पावर देने में काम आती है अगर हाइड्रोजन बनाने में इस्तमाल होने वाली बिजली किसी रेनियूइबल सोर्स से आती है मतलब ऐसे सोर्स से आती है जिसमें बिजली बनाने में प्रिदूशन नहीं होता तो इस तरह बनी हाइट्रोजन को ग्रीन हाइट्रोजन कहा जाता है फिलहाल अभी पवन चक्की और सोलर पावर के जरीए एनरजी पैदा की जा रही है जिनसे प्रदूशन नहीं होता है इस एनरजी को प्योग गाड़ियों, ट्रेने और बहुत सी फैक्टरियों में किया जाता है लेकिन हर इंडरस्टी में काम नहीं आ सकती आज भी स्टील और सिमेंट जैसे उद्योगों में कोईले की जरुवत परती है वहीं एरलाइन्स और पानी के जहाजों के लिए लिक्विट फ्यूल की जरुवत परती है यानि लंबी दूरी की आत्रा रेनियोबल एनरजी पर निर्भर नहीं रह सकती ऐसे में जरुवत परती है हाईडरोजन भी जिसका इस्तमाल स्टील सिमेंट इंडरस्टी समेट एरलाइन्स और पानी के जहाजों में लंबी दूरी के लिए किया जा सकता है इसके साथ ही इसे स्टोर भी किया जा सकता है और फिर जरुरत के हिसाब से इस्तमाल कर सकते हैं यानि ग्रीन हाइड्रोजन के बहुत सारी फायदे हैं लेकिन जहां ऐसी उर्जा के फायदे हैं वही कुछ नुकसान भी है ग्रीन हाइड्रोजन हो सकती है जानलेवा पहले भी हो चुके हैं कई जानलेवा हाथ से पुराने हाथ सों से लेना होगा सबक ग्रीन हाइड्रोजन का सबसे बड़ा खत्रा है इसकी सुरक्षा यानि इसकी देखरी हाइड्रोजन बहुत अधिक जो लंशील होती है अगर डीजल पेट्रोल का टैंक लीक हो जाये तो वो जमीन पर फैल जाएगा लेकिन हाइड्रोजन टैंक में एक छोटी सी चिंगारी या लीक का अंजाम भयानक हो सकता है उदारण के तोर पर हम आपको भूत काल में हुए कुछ ऐसे भयानक हादसे के बारे में बताएंगे जिनका कारण हाइड्रोजन रही है 1937 में एक बड़े एरशिप हिंडन बर्ग में आग लगाई गई थी जिसकी बजह से उसमें 97 लोगों में से 36 लोगों की जान चली गई उसकी बाद एरशिप को असुरक्षित कहा जाने लगा और इसी बजह से एरशिप इंडरस्ट्री डूब गई 2011 में जापान में भुकमप और सुनामी आई थी जिसके कारण फुफुशिमा न्यूकलियर पावर इस्टेशन में हाइड्रोजन की बजह से एक बड़ा धमाका हुआ जिससे रेडियो एक्टिव लीकेज हुआ लाखों लोगों को वहां से हटाया गया और अभी भी उसके असर देखरें को मिलते हैं 1986 में चर्नोबिल परमानु दुरगटना ने भी हजारों लोगों की जान ले ली थी ग्रीम एनरजी को लेकर क्या है भारत सरकार के तयारी उद्योग पतियों का क्या है नजरिया ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर बोधी सरकार ने देश में हाइड्रोजन पावर बनाने के लिए एक एहम कदम उठाया है इसके तहर सरकार ने नई ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी बनाई है जिसका देश के उद्योक पतियों ने खुल कर स्वागत किया है नई पॉलिसी के तहट 2030 तक 50 लाग टन हाइड्रोजन बनाने की उजना है जिसके तहट का इंसेंटिब भी दिये जाएंगी नई दिल्य के ठिंक टैंक CEEW में सिंटर फोर एनरजी फाइनेंस के डिरेक्टर गगन सिध्धु ने कहा की रिलाइंस ग्रीन हाइड्रोजन एकॉनमी की पूरी वैल्यू चैन को अपने हाथ में लेने के तैयारी में है कमपनी को इसमें अपना भविश्य दिख रहा है आपको बता दे कि प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने पिछले साल भारत को ग्रीन एनरजी के उत्पादन और एक्सपोर्ट का हब बनाने के लिए एक योजना की थी हालकि रिलाइंस ने अभी इस बात का खुलासा नहीं किया की 75 अरब डॉलर के निवेश में कितना हिस्सा हाइड्रोजन के लिए होगा वहीं अडानी एंटरप्राइजस, NTPC और IOC ने भी ग्रीन हाइड्रोजन के लिए योजना बनाई यहाँ आपको बता दे कि एक साल में हाइड्रोजन की योजना बनाने बाले देशों के संख्या दोगिना होकर 26 हो गई है माना जा रहा है कि भारत, ब्राजिल, अमेरिको और चिंग के प्लान ग्लोबल मार्किट में तहल काम आ जा सकते हैं कैसे हासिल होगा लक्ष अभी यह सेक्टर एक्सपरिमेंटल चरान में है और इसे कमेर्शल लेव या वहारिक बनने में समय लगेगा भारत के उमीदें पूरी तरह अमबानी और अडानी पटिकी है इसमें सबसे बड़ी चनौती उत्पादल लागत में कम ही लाना है अमबानी ने एक डॉलर प्रतिकिलो के भाव पर ग्रीन हाइड्रोजन बनाने का लक्ष रखा है यह इसकी मौजूदा लागत से 60 फीसीदी कम है अमबानी ने कहा था कि रेलाइण्स इस लक्ष को हासिल करने के लिए पूरी महनत कर रहा है ग्रीन हाइड्रोजन बनाने क्लिए इलक्ट्रॉलाइजर्स की जुरत होती है और इसके लिए जुरूरत है इसके किमत में बहारी कामी हो भारा पेट्रोलिम कॉर्परेशन में रिफाइनरीज के डिरेक्टर रहे आर राम चंदरन का कहना है कि कोई नहीं जानता कि हम वहाँ पहुँच सकते हैं या नहीं अगर रिलाइनस तफल होती है तो इसमें अच्छी संभावना है अगर वो इसमें नाकाम रहती है तो फिर सरकारी सबसेड़ी के जरुषब पर सकती है ग्रीन एनरजी के लिए रिलाइनस गुजरात में जगहे खोज रही है उसने कच्छ में राज सरकार से चार लाख पचास हजार एकर जमीन मागी है वहीं देश के सबसे बड़ी पेट्रोलिंग कमपनी इंडियन उयल कॉर्परेशन कार्बन सर्जन वाली कायों को बदलने के लिए 2024 तक अपनी मत्रा और पानी पत रिफाइनरियों में हारित हाइड्रोजन सेंटर स्थापित करेगी कमपनी का मानना है कि हालिया घोषित हारित हाइड्रोजन नीती उर्जा बदलाव के दरिश्टे से एक महात पून पहल है और इस ते लागत को कम करने में मदद मिलेगी आयोसी के निदेशक शोधेव मविकास एसस वी राम कुमार का कहना है कि नई नीती से हारित हाइड्रोजन के वी निर्मार के लागत में 40 से 50 प्रिफश्ट की कटौती होगी उन्होंने कहा कि पेट्रोलेम रिफाइनरियां और बरक सैंतर और स्पातिकाईयां उतपादगों के उतपादन के लिए इनन के रुप में हाइड्रोजन का उप्योग होता है वहीं रिफाइनरियों में पेट्रोल और डीजल से अत्रिक्त सेलफर को हटाने के लिए हाइड्रोजन का उप्योग किया जाता है मौझूदा समय में हाइड्रोजन प्राकृतिक गैस या निफ्ता जैसे जीवाश में इधन से उत्पन होता है और इससे कार्बन उस्तरजर होता है जिसे ग्रे हाइड्रोजन कहते है आयोसी ने इस ग्रे हाइड्रोजन को हरित हाइड्रोजन से बदलने की यूजना बनाई है जिससे सच्छ हाइड्रोजन भी कहा जाता है इसमें उर्जा का इस्तवाल नवी करणियों उर्जा स्रोतों मसलन सौर या पवंस किया जाता है राम कुमार ने बताया कि नवी करणियों उर्जा की दो रुपए प्रती किलो वाट की लागत उत्पादन इस थल की कीमत है इसे पारेशन लाइनों के जरीये विभिन्न राजियों में भेजे जाने पर अलग-अलग शुल के लगते हैं इसके बाद यह लागत 4-7 रुपए प्रती यूनिट हो जाती है उन्होंने बदाया कि कारखाना गेट की लागा 4-7 रुपे प्रती यूरिट पर हरित हाइड्रोजन के उतपादन लागत 500 रुपे प्रती किलो आती है वहीं ग्री हाइड्रोजन में ये सिर्फ 1.5 रुपे प्रती किलो बैठती है हाइड्रोजन नीती के तहट हरित हाइड्रोजन के उत्पादिं के लिए नवी करणी और जाके खुले इस्तमाल के छूट होगी और उस पर केंदरी आदिवार और अंतर राज्य पारेशन शुल्ख नहीं लगेगा ये सुविधा 30 जून 2025 ते पहले शुरू होने वाली परियोजनाओं पर मिलेगी इसके साथ ही शेयर बाजार में ग्रीन हाइड्रोजन की योजना का असर देखनों को मिल रहा है NHPC ने शेयर बाजार को दी सूचना में कहा की नई कमपनी का पंजी करन 16 फरवरी 2022 को दिल्यो हर्याना के कमपनी पंजीअ के पास कराए गया ग्रीन हाइड्रोजन पर सरकार जिस लेवल के तैयारी कर रही है उससे एक बात तो साफ है कि सरकार को तमाम बड़ी कमपनियों को भारी सबसड़ी दिनी होगी ऐसे में सरकार पर काफी बोज भी पड़ेगा अगर ग्रीन हाइड्रोजन पर खेला गया दाव सही निशाने पर लगा तिकॉनमे में काफी भूम आएगा लेकिन अगर हम फेल हो गए तो ये भी तैह कि अर्थववस्था को गंभीर चोट पहुँचेगी अगर ग्रीन हाइड्रोजन पर भारी भरकम निवेश भी काम नहीं आया तो बिजनिस को बचाने के लिए सरकार को ही पैसे देने परेंगी